हलो, السلام علیکم, मैं जवाद आप सभी का स्वाध करता हूँ इस नए व्लोग में आप लोग कैसे उम्मीद करता हूँ, आप लोग अच्छे हूँगे बट मैं यहाँ पे अच्छा नहीं हूँ क्योंकि आप यहाँ पे यह चीज देख सकते हूँ तो यह कब हुआ, कैसे हुआ, आज के वीडियो में मैं पूरा डिटेल से बताने वाला हूँ तो आप वीडियो को लास्ट तक देखिए और क्या गलती आपको नहीं करनी चाहिए आप जब कहीं जूले पे जाते हो या कहीं भी जाते हो तो सटेडे का दिन था यानि के सनीचर था और हम लोग का जो स्पेशल क्लास होना था वो नहीं हुआ था तो हम लोग क्या प्लान किये थे कि चलते हैं जूला घुमने, वहाँ पे आने के बाद आज पता नहीं हम लोग के साथ क्या हुआ अभी जो टिकट लेने के टिकट लिये हैं उनको बहुत छोटा नोड दिये हैं लेकिन उनके पास जो है ना चेंज ही नहीं है और यहां पे पांच मिनट से रुके हुए हैं गर्मी वैसी लग रही है, टाइम वैसी पास हो रहा है अब क्या किया जाए तो हम लोग टिकट लेके मतलब 15-20 मिनट वहां पर रुखने के बाद टिकट जो मतलब फाइनली वह आंटी के पास है ना चेंज हो गया था तो चेंज होने के बाद क्या कि हम लोग वो चेंज दे दी तो फिर हम लोग एंट्री ले रहें अंदर करें तो अब जैसे ही अंदर आया मेरे को यह ना बुल वाला दिखा है बहुत दूनों से सौच रहा था लेकिन फाइनली जो हैना इसको ट्राइए करने का टाइम आ गया है तो बाहित बाया जाबाध बाध बाया जाबाध बाध कि यहां कि यहां लगा है अब यहां बहुत तगरा लग दिया भाई अभी हालत देख रहे हो वह बहुत बैठने की वज़ा से क्या हुआ मैं सामने की तरफ जूलिया सामने का पॉशन मेरा उस पर लग गया तो अभी जो यह मेला के में ओनर है उनके पास हम लोग बैठे वोगे थे तो वो क्या बोले हैं कि मतलब आप जाओ डॉक्टर को दिखा दो अगर ज्यादा कटा होगा तो टांका लगेगा नहीं तो पटी मे काम चल जाएगा बहां जाने के बाद पता चलता ही क्या करना पड़ेगा तो अभी जो एना ड्रेसिंग हो गया है और बोला टांका लगेगा और उसके बाद जो ना टेस्ट और यह नीसमझ में आया कि टेस्ट किस चीज़ का लिया जाएगा जब टांका लगना है तो लेकि पटी पटी भी कड़ दिया है अभी जो डॉक्टर साहिब अंदर जो है ना दवा लिख रहे हैं दवा लिखने के बाद हम लोग घर की तरफ निख लेगे और तांगा की यह पिक देख लेना मतलब एक दों बद्धा सा लग रहा फिनिशिंग नहीं है डॉक्टर तो अभी जो da a sitter के पास सारा काम करवा के वापेस मेला के पास अया और यहां की बहुत ही कॉपरेटीव था और यह पहली बार ने इससे पहले भी एक बार मैं यहां पर आया था और इनसे मिला था जो वहां पर मैं गलती क्या किया था कि नाव वाले जूले पर खड़ा हो गया था तो सर बोले थे कि आप मतलब खरे नहों से गिड़ जाओगे चोट वगएर बहुत अपसोस हो रहे हैं प्रिवें अच्छे नंब कोई दिकत नहीं अपना भाई है और इतना कोप्रेट करता है यह हम लोगा पौबलिसिटी बगरा भी देता है तो उसके बाद जो मेन भाई जो हमारे साथ गया थे आपका ना में शुल्तान भाई सुल्तान भाई सुल् मिलते हैं अगले विलॉग में जब तक आप अपना ख्याल लखिएगा